नमस्कार स्वातियों, स्वागत है आपका ग्रोटो सक्सेश चनल पर मैं हूश भम और आज मैं आपके सामने एक अपडेट लेके आया हूँ राजस्थान कंप्यूटर अनुदेशक भरती को लेकर के जो परिक्षा हुई थी अठारा और निज्जून को तो उसका अपडेट जो है वो क्या है यहाँ पर मैं आपको राजस्थान के बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक के बारे में जो जानकारी है कि किस तरह से कट ओफ रेने वाली है क्या-क्या सीटे यहाँ पर थी और कौन-कौन सी केटेगरी में कितनी-कितनी सीटे हैं ठीक है और कट ओफ यानि डोकुमेंट वेरिफिकेशन के लिए डबल जो बुलाएंगे केंडीडेट्स उनकी कितनी संक्या होने वाली एक किसको बुलाएंगे किस नहीं टो वह सारा वह सारा-सारा प्रोशेस में आज आपके सामने पूरा analysis लेके आए हूं ठीक है तो हम देखते हैं analysis को कि क्या है और जो भी आपके doubts है वो मैंने लिख दिये जैसे संभावित परिणाम डेट संभावित cutoff क्या रहने वाली है शिजलता होगी नहीं होगी 14 27 का क्या है चक्कर ठीक है यह सब चीजें यह सब बातें मैं इसी वीडियो में करने वाला हूं ठीक है तो यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीस जल्दी सब्सक्राइब कर लिजिए और देखिए कि क्या है पूरा महाजरा देखिए बेसिक कंप्यूटर रूंदेशक के दिए यह बात करो तो टोटल वेकेंसी जो थी वह 9,862 थी ठीक है तो उसमें आठ बशाड़ा था वह भरा था दो लाग तीश जार बच्चों ने दो लाग तीश जार कैंडिडेट्स ने यह फॉरम बशा था उस टाइम पर जब फरवरी में इसकी वेकेंसी निकली थी तो फरवरी में जब वेकेंसी निगली तो यह 2,30,000 आवेदन आये थे अब उसकी बात बाद में करते हैं कितनों ने एक्जाम दिया था और क्यूं दिया था इतने कमने ये भी आपको मैं जानकारी देने वालों ठीक है तो आप देखें आप यहां पर देखते हैं कि जो अंडिजर्व्ड के जो मेल है वो उसमें मेल की सीटें थी 2322 फिमेल की थी 974 वीडव यानी विद्वा, इनकी थी 2758 विपोर्सऋ इनकी थी 51 तो इस तरह से अंडिसर्व्ड कैटिगिरी में इतनी सीटें थी ठीक है अब इसमें से double बुलाए जाएंगे जैसे 2x मालने हम to double हो गया है तो इसकी double इसके just double यहाँ पर बुलाएंगे तो 4.5 जार सम्तिंग कुछ लाइक ऐसा हो रहा है तो यहाँ पर इसका double कर लो आप into multiplied by 2 कर लो तो उतने यहाँ पर बुलाए जाएंगे जनरल की बात कर रहो है अब रही बात OBC गी तो OBC में क्या है 37% डारक्षन है पर 68% डारक्षन के according इतनी सीटें यहाँ पर इनको नहीं मिलिए यहाँ केवल मिलिए 1314 सीटें तो 1314 सीटें को मतलब है 11 या 12% मिलिए टोडल तो 11 या 12% का इनका आरक्षन माल लो आप तो यहाँ पर थोड़ी प्रोलम है क्योंकि OBC आरक्षन को लेके थोड़ी सी दिक्कत है यहाँ पर तो यहाँ पर होनी चीए थी 2400 सीटें लगबग यदि 27% आरक्षन को हम देखें बात करें तो EWS में मेल के हैं 632 पर फीमेल के हैं 254 वीडियो के हैं 642 एमबीसी की बात करें तो MBC में भी 320-116 इसे तरह SC ठीक है और ST तो भाई अब देखिए देखें क्या हो रहा है कि यहाँ पर EWS में क्राइटरिया पूरा करेंगा 40-40 नमब लाओ और सीट पाओ ऐसा वाला सिस्टम हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर डबल केंडिडेट मिलना मुश्किल है 632 के डबल क्योंकि डॉक्मेंट वेरिविकेशन के लिए डबल केंडिडेट बुले जाएगे तो 632 के नहीं लगबग साड़े 12-1300 केंडिडेट हो गया तो वह इतने केंडिडेट मिलना बहुत मुश्किल है मेल केटेगरी में EWS के अंदर ठीक है तो यहां तो यह थी वह 40-40 नमबर का क्राइटरिया पूरा गल लत है इनका जो क्राइटरिया है 40 नमबर का वो पूरा गल लत है तो इनका तो सेलेक्शन पक्का है इसके बाद MBC MBC में भी सेम यह पोजिशन रहना वाली है यहां भी डबल 320 का डबल यहां मिलना बहुत मुश्किल है ठीक है HTSC वाले HTSC में 1000 यहनी 2000 के इंडेटरिया मिलेंगे इनको पोसीबल ही नहीं है 35 का क्राइटरिया पूरा करो सीट पाओ नोगरी पाओ HTSC में भी ऐसा ही है इसमें 35 क्राइटरिया पूरा करो कि से डबल मिलेंगे नहीं भाई यहां पर यहां दिक्कत है ओबीसी आरक्षन क्योंकि यहां पर दखिए चांच थी ओबीसी वाले केंडिटर्स बहुत जाद है और यहां पर उनको सीटे दिए वह 11-12 परसेंट ही दिए यहां बहुत भेंकर कंपटिशन होने वाला इसके बराबर टच करेगा कंपटिशन ठीक है तो इसके कट ओफ बहुत जाला जाने वाली इन दोनों के ठीक है पर इनकी बात करें तो इसमें को दिक्कत नहीं इसमें डबल मिलना है मुश्किल हो जाएगा तो यहां से हिए WS MBC HCT तो बस क्रेटेरिया पूरा का रोल लोगो इसमें भी क्रेटेरिया पूरा का रोल लोगी है ठीक है तो यहां पर है प्रॉलम कि क्या होगा कि कटो जाद जाएगी अब दिखिए हुआ क्या था कि क्योंकि यहां पर इस जगे से Candidate नहीं मिलेंगे, C category, ST category यहां से Double Candidate मिलने वाले नहीं है, यहां भी मिलने वाले नहीं है, ठीक है, तो इन चारो categories में Candidate मिलना मुश्किल है Double, तो Double मुश्किल है तो इनका Criter एक 18,000 लोग बुलाने हैं, जहां तक मेरा अनुमान है ठीक है तो अब देखे अब क्या हुआ था कि 2,30,000 लोगों ने फॉम भरा था तो 2,30,000 लोगों ने फॉम भरा था तो उसमें से एक्जाम दिया था एक लाख उन्साट जार एक लाख साट जार के आसपास है ठीक है यह मुटा मुटा देख रहे हैं तो यह अप्रोक्स है तो यह हुआ क्या इतने इतने कम कैसे नहीं 75% अटेंडेंस हो गई है तो तो 75% ने पेपर कैसे दिया एक्जाम कैसे दिया 75% ने तो देखे क्या है कि भोच्छे से लोग थे यानि लगबग यह मानलो आप कि 35,000 परिक्षारती जैसा कि न्यूस पेपर में भी आया था आर्टिकल चपाता है कि 35,000 परिक्षारती बहार हो जाएंगे इस परिक्षा से क्य search की परिक्षास है क्योंकि उनका रिज़ल्ट उस टैम तक आया नहीं था जब यह औब यह आवेदन हुए थे जब उनका रिजल्ट नहीं आया था मतलब जिन्होंने फरवरी में PGDSA में जोइन कराया तो उनका रिजल्ट भी नहीं आया फॉर्म बनने तक तो रिजल्ट नहीं आया इस रिजन से 25,000 भार हो गए तो 35 प्लस 25 लगबग कितने हो गए 60,000 हो गए तो वो 60,000 माइनस करें ठीक है तो वो 60,000 माइनस करें इसलिए एक रहा हूं आपको मैं ठीक है संभवित तो अब यहां पर प्रोलम यह है कि भाई टोटल वेकेंसी इतनी है ठीक है अब इनको जो वेकेंट सीट थे लगबग कितनी रहने वाली तो दिखेंश जो है अब जैसे X-serviceman हो गया वीडियो डिवोर्सी बगरा इसम मिला के 20 से 30 परसे है जिनके 35% माक्स नहीं आप आ रहे होंगे ठीक है तो 20 से 30 परसेंट यह नहीं दो से 3000 सीटें लगबग खारी रहने का अनुमान है कि इतनी खाली रह सकती है दूजरा अब देखे हम देखते हैं कि भाई क्या है ओब्जेक्शन वाले जो क्या है तो देखो 5 से 7 डिलीट होने की सम्भावना करें तो cutoff की बात करें तो general में यह जो 85 नमबर ला रहा ठीक है जो 85 नमबर ला रहा है मतलब जिसकी कट़फ 85 है मतलब जिसके mans किर्फ कि बाद नहीं करना है जिसके नमबर श्का भी 98 या 99 पर से फर az warten पर जिस कोनेगा computer teacher जिसके 95 प्लस मार्क्स यहां पर आए हैं ठीक है अब हाई कोट याची का भी बात कर लेते हैं तो दीखें हाई कोट की भरती हाई कोट भरती रद्द कर देगा ऐसा कुछ देखें ऐसा है कि हाई कोट को जब तक पुक्ता प्रवान नहीं मिलेगा ना तब तक हाई कोट भरती रद्द नहीं करेगा क्योंकि एक आटिकल आया था न्यूस पेपर में ही कि हाई कोट नहीं सरकार को यह notice ज़री किया था या आदेश ज़री किया था उसमें सरकार को कहा गया था कि ऐसा है कि इस जो computer की वेकेंसी निगली बाद में और मतलब इसी सत्र में वो भरा जाएगा ठीक है तो कौट तो इसको अटकाने से रहा है क्योंकि कोट में अब साबित भी नहीं कर सकते हैं है कोट में क्या दो बातें आई थी एक फिद पेपर लीक हो गया तो वो साबित नहीं हो पारा, दूसरा कटा-फटा विलिफावा मिला था, वह भी जी साबित नहीं हो पारी है, जब तक आप उसको साबित नहीं कर दोगे, तब तक कोट नहीं मानेगा, ठीक है, तो कोट की तरफ से भी कुछ नहीं है, क्योंकि साबित हो नहीं पाया है, ठीक है, तो अब परिणाम की बात करें, तो भाई इसका जो परिणाम है, इसका जो परिणाम है, वो लगभग, 22 से लेकर के, मैं प्रीवेस व्यूडियो में बता चुका हाँ आपको, कि 22 से लेकर 26 अगस तक, परिणाम इसका आ जाएगा, ठीक है, क्यों और आएगा 26 का क्यों बोढ रहे ह शुगणृवार को याते हैं परिणाम अपने गोवर्मेंट की जो रास्तान गोवर्मेंट की वेकेंसी जो निकलती है उसमें अधिकतर परिणाम और से कितनी सीटें खाली या फिर शितल्ता वितल्ता की बात करें तो दिखिये मैंने परिणामद की बात कर ली कुछ अब करते हैं थीक है अच्छे-चे मार्क से बच्चों है अस्यस्यक्ति नंबर ला रहे हैं स्टुडेंट्स एसा नहीं है ठीक है तो मेरे पास बहुत कुछ कमेंट्स आए थी जोन्होंने अपने मार्क बता है तो उसमें अच्छे-खासे नंबर आ तो एसा यह 14-27 वाला तो बिल्कुल है तो बिल्कुल होगा खत्म होगा तो केली ठीक है शितलता की बात रही तो देखें शितलता यह दी गवर्मेंट दिखाती यह ज्यादा साली सीटे रहती सपोस्थ जिसे माल लो दो तीन जार एक एंडिडेट पास हुए ठीक है डोकुमे सीटों में फिर शितलता दिखा सकती है गवर्मेंट पर यह जैसे माल लो 7-8,000 किंडिडेट पास हो गए 7-8,000 सीटे भर गी अब बची 2-3,000 सीटे जैसा कि अभी मैं आपको बता रहत है मैंने लैसिस के थूँ कि 2-3,000 से क्या सपास सीटे खाली रहेगी तो इसमें गवर् तरह से अपन नहीं कह सकते है इसमें कुछ भी ठीक है हाँ पर यह है कि यह दी 2-3,000 कि इंडेट पास हुए है तब फिर शितलता दो दिखानी है क्योंकि वह उसमें 10,000 वेकेंसी हैं उसमें 2,000 पास हो रहे हैं तो फिर वह उसमें तो हो गई होगा निश्य दूरूप से शितलता के चांसे 50-50 % एडिपैंड करता है एक रिजल्ट कहा रहता है, ठीक है, तो अभी तो पहले रिजल्ट आएगा, शितलता के बात-बात में करेंगे, अभी जो हे अभी चीज है वह रिजल्ट ना है, तो 12- 26 तरीक की वेच में आपका रिजल्ट आ जाएगा, 26 को डि आप सुत्रों से पता लगना है कि 100% रिजल्ट आ नहीं है तो वह तो आएगा याएगा ठीक तो सिधिल्टा अगरा को लेकर ऐसा कुछ भी नहीं है कुछ भी हो सकता है सिधिल्टा को ले करके ठीक और जोइनिंग कब तक है यह एक यह भी एक मिन्दा जब तो सब्न डॉक्यमिन ऑरघ्ज़क जाएगा तो ड्वुक्यमिन वेरिफिकेशन जाएगा सब्सक्राण whipped लगाने है इसलिए जोइनिंग हो सकती है यह डिक यदि कुछ ऐसा मुद्दा वगर stewards नहीं हुआ तो अब यह दिन का कुछ कुछ और मुद्दा हो गया, कुछ और केस वागर आगे हो गये, या और कुछ हुआ बवाल, तो उसके बाद फिर हम नहीं कहीं सकते हैं, वाकि अभी जो प्रोसेस चल रहा है, यह यह प्रोसेस सक्सेस्फूल रहा, तो फिर दिसमबर तक जोइनिंग, आराम से दिसमबर कर पर पर बता रहूं कि क्या है ठिक है तो इतनी दिन से मैं वीडियू नहीं बना रहा थ winner ठीक के मालक सब्ट का तो यह है ठीक है तो इसी तरह के अपडेट्स और पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ठीके और आपकी विरोषिप बहुत जय भारत